Hello friends, welcome back to your channel. So जैसे कि आप जानते हैं, इस चैनल पे हम XNGUSD और Natural Gas के लेवल्स को फाइंड आउट करते हैं, डिस्कस करते हैं। तो आज के जो लेवल्स जैसे सबसे पहले उनको डिस्कस करते हैं। देखिए, हमने मार्क किया था 2.286 का लेवल, हमने डिस्कस किया था अगर ये ब्रेक हो जाता है नीचे की तरफ तो हमें सेल साइड का ट्रेड देखने को मिल सकता है। फर्स्ट टारगेट हिट हुआ हमारा, सेकंड टारगेट एक्टिवेट हुआ, लेकिन उससे पहले ही मार्केट वापस रिवर्सल ले गई। अगर हम इस चीज़ को देखें कि यहाँ से मार्केट ने रिवर्सल क्यों लिया है, देखिए अगर पिवट्स ऑन करते हैं तो यहाँ पे हमें कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे जितनी कैंडल्स बन रही हैं ये देखिए अब काफी ज्यादा छोटी कैंडल्स बन रही है, मूवमेंट आ ही नहीं रही है यहाँ पर, वॉल्यूम यहाँ पे ना के बराबर हो चुकी है और मूवमेंट नहीं आ रही है। यानी कि यहाँ से हमें पता चल गया था कि मार्केट नीचे गिर तो रही है लेकिन बिल्कुल बहुत स्लोली स्लोली गिर रही है, मार्केट डिसीजन नहीं ले पा रही है, ट्रेडिंग बिल्कुल नहीं हो रही है। थोड़े बहुत जो ट्रेडर्स हैं वही ट्रेड कर रहे हैं और वही प्राइस को थोड़ा सा मूव कर पा रहे हैं। ठीक है, तो ये जो छोटी कैंडल्स हैं इसने हमें वीकनेस मार्केट में इंडिकेट करी और यहीं से मार्केट ने ऊपर की तरफ एक स्ट्रॉन्ग कैंडल देने के बाद ये इंडिकेशन दे दिया कि अब मार्केट बुलिश होने वाली है और यहाँ से मार्केट ने स्ट्रॉन्ग मूव अपसाइड का ले लिया। ठीक है, तो ये कैंडल्स का जो पैटर्न है, साइज है, ये बहुत मैटर करता है और इसको आपको कंसिडर करना होगा, अदरवाइज जो है आपकी जो एनालिसिस है वो इनकम्प्लीट रहेगी। तो आपको क्या-क्या चीजें ध्यान में रखनी है, देखिए लेवल्स तो है जो हम मार्क कर लेते हैं वो तो रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन उसके अलावा हमें वॉल्यूम के ऊपर ध्यान रखना होता है, साथ के साथ कैंडल की जो पैटर्न बन रहा है या कैंडल का जो साइज और स्ट्रक्चर बन रहा है उसको भी हमें डिस्कस करना होगा। ठीक है, तो उसको ध्यान में रखेंगे तभी हमें एक अच्छा परफेक्ट ट्रेड देखने को मिल सकता है। बट अदरवाइज अगर हम यहाँ से थोड़ा सा हिस्ट्री में जाएं, हिस्ट्री पे चलते हैं, हम थोड़ा सा हिस्ट्री चेक करेंगे। यहाँ पर देखिए क्या हुआ एग्जैक्टली, मार्केट यहाँ से नीचे गिरी, यहाँ पे सपोर्ट लिया, बाउंस बैक कर गई ऊपर की तरफ। ठीक है, यहाँ पे भी सपोर्ट बना, यहाँ पे थोड़ा रेजिस्टेंस बना, सपोर्ट बना, उसके बाद मार्केट ने यहाँ पे फिर से सपोर्ट लिया, यानी कि एक लेवल ऐसा जहाँ पे मार्केट सपोर्ट और रेजिस्टेंस बार बार ले रही है। ठीक है, तो ये हमने मार्क कर लिया यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी अच्छे से सपोर्ट और रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रहा है। अब हम चलते हैं वहीं पर जहाँ पर मार्केट हमारी काम कर रही है और अगर अब आप नोटिस करेंगे तो ये 2.197 का लेवल है जो कि मार्केट को पहले सपोर्ट दे चुका है और इसी को टच करने के लिए मार्केट कॉन्टिन्यूटी में धीरे धीरे नीचे की तरफ गिर रही थी। यहाँ पे जैसे ही मार्केट ने टच किया, मार्केट ने वापस बाउंस बैक किया और अपसाइड का मूवमेंट ले लिया। ठीक है, तो मार्केट ने अपने लेवल की रिस्पेक्ट रखने के लिए यहाँ तक का मूव लिया है, उसके बाद अपसाइड का मूव लिया है। तो यहाँ से अभी क्या रिस्पॉन्स मिल सकता है हम उसको डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले हम Natural Gas जो mcx वाला है हमारा उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे भी देखिए मार्केट ने हमें सेल साइड का मूव दिया, हमने डिस्कस किया था nine one ninety five point three break होगा तो सेल साइड का मूव देखने को मिलेगा, लेकिन मार्केट काफी ज्यादा गैप डाउन ओपन हुई, यहाँ पर ओपन होकर नीचे की तरफ गिरी है। देखिए ये क्यों हुआ है, यहाँ पे देखिए ये 9 बजे की कैंडल है, ये जो कैंडल क्लोज हुई है 11 बजे की कैंडल है। ठीक है, तो अगर अब आप XNGUSD पर शिफ्ट करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारी कैंडल ये शाम को रात, कल रात को बारह तारीख को साढ़े ग्यारह बजे और ये साढ़े बारह बजे की कैंडल है और ये डेढ़ बजे की कैंडल है, यानी कि ये कॉन्टिन्यू में चल रही है। ठीक है, यहाँ से इसने ढाई बजे के बाद यहाँ पे एक छोटा सा गैप लिया है, दो घंटे का, साढ़े चार बजे यहाँ से कैंडल ओपन होना शुरू हुई है और इतनी देर में देखिए मार्केट काफी ज्यादा नीचे आ चुकी है। ठीक है, और क्योंकि XNGUSD इतनी नीचे आ चुका है इसीलिए हमारा जो Natural Gas है जब ओपन हुआ तब तक Natural Gas काफी नीचे पहुँच चुका था, उसी की वजह से यहाँ पे हमें गैप डाउन देखने को मिला और मार्केट फिर से और नीचे की तरफ गिरी और हमारा जो लास्ट टारगेट यहाँ पे हमने मार्क किया था उसको हिट करने के बाद मार्केट साइडवेज जाने के बाद अपसाइड का मूव ले, ले, ले चुकी है। और अभी भी देखिए जो ट्रेंड लाइन है ये बहुत स्ट्रांगली मार्केट को होल्ड करे हुए, ये उससे ऊपर मार्केट को क्लोज ही नहीं होने दे रही है। ये जो रेड कैंडल आप देख रहे हैं इसकी विक ऊपर तक गई है, काफी ऊपर तक गई है, लेकिन इसको इसने क्लोज नहीं होने दी। एग्जैक्टली इस लेवल पर क्लोज हो गई है कैंडल, लेकिन इसके ऊपर नहीं जाने दी, यानी कि बहुत स्ट्रांगली मार्केट इस लेवल से रेजिस्टेंस फेस कर रही है। ठीक है, तो अभी हम बात कर लेते हैं कि कल आ, किस तरह का मूवमेंट रह सकता है। तो हम शिफ्ट करेंगे वापस से XNGUSD के ऊपर, यहाँ पे शिफ्ट करेंगे और यहाँ से अपने लेवल्स को देखते हैं। देखिए हमने एक इंपॉर्टेंट जोन मार्क किया हुआ है ऑलरेडी, ये जो रेक्टेंगल आप देख रहे हैं ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है, तो इसके अंदर अगर मार्केट जाती है तो इसके अंदर अंदर के ट्रेड प्लान करेंगे, अदरवाइज हम इससे बाहर ही रहेंगे। ठीक है, तो अभी हमें क्या करना है, देखिए अगर तो मार्केट यहाँ से मार्क करते हैं, अगर तो मार्केट इस बॉक्स के अंदर एंटर कर जाती है तो हमारा नेक्स्ट जो टारगेट रहेगा इस बॉक्स का जो हाई है वो हमारा टारगेट रहेगा, यानी कि अराउंड ये रहेगा 2.384 का लेवल। ठीक है, और इसके बाद अगर मार्केट यहाँ से रिवर्सल लेना शुरू करती है तो हम वापस से सेल साइड का ट्रेड प्लान करेंगे यहाँ तक के लिए, यानी कि 2.347 तक के लिए। तो 2.383 और 2.347 ये दो इंपॉर्टेंट लेवल्स हो जाएँगे अगर मार्केट इस बॉक्स के अंदर एंटर करती है तो। और अगर इस बॉक्स को यहीं से तोड़ देती है तो एक अच्छा मूव हमें इस ट्रेंड लाइन तक का देखने को मिल सकता है। ये ट्रेंड लाइन हमने कल की वीडियो में बहुत डिटेल में डिस्कस करी थी, तो अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखी है तो उसमें एक बार ये ट्रेंड लाइन वाला देख लीजिए एरिया कि हमने कहाँ पे मार्क किया है, उसको आप ड्रॉ कर लीजिए, ये हमें काफी सपोर्ट, रेजिस्टेंस, हेल्प सब कुछ दे सकता है। ठीक है, तो अभी हम बात करते हैं कि मार्केट किस तरह से रिस्पॉन्ड कर सकती है अगर मार्केट नीचे की तरफ जाती है तो। ठीक है, तो एक लेवल एक, एक तो आप इसको मार्क कर लीजिए सबसे पहले, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए यहाँ, क्योंकि देखिए यहाँ पे क्लियर सपोर्ट बना, यहाँ पे रेजिस्टेंस बना और अभी मार्केट यहीं से रेजिस्टेंस ले रही है। ठीक है, तो अगर मार्केट नीचे की तरफ गिरती है और 2.286 को ब्रेक करती है, फर्स्ट टारगेट रहेगा 2.248, नेक्स्ट रहेगा 2.197, 2.174 का लेवल।
तो ये लेवल्स आप मार्क कर लीजिए सेल साइड के लिए। 2.286 अगर ब्रेक होता है, नीचे की तरफ जाती है मार्केट, तो इस साइड इस तरह से हमें ट्रेड प्लान करना है। अदरवाइज हमें 2.319 भी हेल्प करने वाला है। अगर ये ब्रेक होता है तो हमें बाई साइड का ट्रेड देखने को मिलेगा। इस रेक्टेंगल का बेस यानी कि 2.348 इसके अंदर एंटर कर जाता है तो नेक्स्ट टारगेट रहेगा हमारा 2.384। ठीक है, तो ये आप मार्क कर लीजिए अपने चार्ट पर, ये हमें काफ़ी हेल्प कर सकते हैं। काफ़ी सारे लेवल्स हमने मार्क किए क्योंकि कल काफ़ी सारा डाटा भी आ रहा है, तो मार्केट में थोड़ा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। इसके बाद हम चलते हैं Natural Gas. यहाँ पर भी हम अपने लेवल्स को मार्क करेंगे। अभी एग्जैक्टली मार्केट इसी लेवल्स के ऊपर ही क्लोज लेती हुई नजर आ रही है। तो अगर तो ये ट्रेंड लाइन टूट गई तो हमारा जो इमीडिएट लेवल रहेगा 199.3 का रहेगा। उसके बाद हमें एक लेवल देखने को मिल सकता है, ये वाला लेवल, क्योंकि यहाँ पे बीच में गैप है, इसको गैप को फिल करने के लिए मार्केट ऊपर की तरफ बढ़ सकती है। ठीक है, तो ये गैप फिल करने के लिए मार्केट 201.7 तक और इसके बाद 205.6 और ये जो ट्रेंड लाइन है ये फिर से हमें रेजिस्टेंस देना शुरू कर देगी। तो ये ट्रेंड लाइन भी आप आ, कल की वीडियो में जब हम डिस्कस कर रहे थे तब उसको आप नोटिस कीजिएगा कि किस तरह से हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है। डे के चार्ट पे आप ड्रॉ कर सकते हैं इसको, अदरवाइज आवरली चार्ट पे बहुत अच्छे से काम कर रही है। उसके बाद अगर मार्केट नीचे की तरफ गिरती है तो मार्केट सबसे पहले 195 को ब्रेक करने की कोशिश करेगी। 195.3 जैसे ही ब्रेक होगा, अच्छी वॉल्यूम, स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम और स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ, तो हमें सेल साइड का ट्रेड देखने को मिलेगा 193.3, 192.4 और 188.2। 188.2 को हम थोड़ा सा शिफ्ट करेंगे, स्लाइटली इसको अपसाइड पे रख देते हैं क्योंकि यहीं पे मार्केट देखिए काफी क्लियरली यहाँ पे सपोर्ट लेती हुई नजर आ रही है। तो हमने ये मार्क किया 188.9, ये हमारा सेल साइड का टारगेट रहने वाला है। सिंपल टर्म्स में कहें तो ये ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस दे रही है, यहाँ से मार्केट अगर ऊपर की तरफ तोड़ेगी तो स्ट्रॉन्ग मूव अपसाइड का देखने को मिलेगा, अदरवाइज अगर मार्केट यहीं से रिवर्सल ले लेगी तो सेल साइड पे हम ट्रेड प्लान करने को मिल सकता है। तो ये लेवल्स मार्क कर लीजिए अपने चार्ट पे। और अभी साढ़े बारह बजे यूएस का इंटरेस्ट रेट का डिसीजन रिलीज होने वाला है, तो आप गोल्ड में या E U R U S D, G B P U S D में इनमें ट्रेड प्लान कर सकते हैं। सो, बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप लाइक बटन पे क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि हमारा कॉन्फिडेंस बना रहे, और बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी वीडियोस टाइमली आप तक पहुंच सके। Okay investors, bye everybody, take care and keep on earning profits. Good night.